आप चाहे कोई भी काम क्यों न करो अगर आपको desired result चाहिए तो hardwork, smartness, patience इन सारी चीज़ों के साथ साथ जरूरी है कि आप सही दिशा में काम करो मतलब direction में काम करो दोस्तो आज हम लोग बात करने वाले अब सबका favorite topic vector calculus आप सबको पता ही होगा vector calculus में दो sections आते हैं एक vector differentiation और दूसरा vector integration फिलहाल इस particular वीडियो में हम लोग बात करेंगे vector differentiation के बारे तो चलिए कुछ basic basic analogies के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं जैसे कि मैंने आपको कहा कि vector calculus के दो टाइप से vector differentiation, vector integration और आज हम लोग देखने वाले vector differentiation को अब ये सारे discussion में जो सबसे बड़ा player है हमें उसके बारे में काफी जानकर होना ज़रूरी है अब जब आप school में थे तब आपने vectors के बारे में काफी सेरी चीज़े already सिखे होगी दो लोग होते हैं एक होता है scalar दूसरा होता है vector तो vector की कुछ definition भी होगी कुछ याद है आपको तो चलिए ना हम लोग जाते है step by step I have point A and point B जिनको मैंने join किया हुआ है और मैंने कहीं पर direction दिये तो देखो एक vector की basic definition जो हम लोगों ने देखी हुई है काफी बार सुनी हुई है any physical quantity which has magnitude and direction तो magnitude के साथ साथ जिसको direction भी है उस physical quantity को बोला जाता है vector तो for example point A point B को join करने के बाद मैंने direction दी है arrow दिया हुआ इसका मतलब है मेरे पास direction है अब देखो इसको अगर मुझे लिखना है तो मैं clearly लिख सकता हूँ भाई a b bar a b bar a vector को represent करने के लिए हम लोग a b bar use कर रहे बार use कर रहे अब कोई भी vector represent किया जाता है जैसे की definition में बोला है उसकी magnitude और उसकी direction अब देखो यह जो आपको mod वाला symbol दिखाई दे रहा है वो value जो होती है वो आपको magnitude दिलाती है और आपको यहाँ पे एक symbol दिखाई है camp वाला वो होता है unit vector जो की इस particular vector की क्या denote कर रहा है direction तो हमेशा याद करो अगर आपको direction को denote करना है तो आप लोग use करोगे unit vector को मैं आता हूँ इसके उपर फिलहाल तो magnitude मुझे मिल गई और direction के बारे में भी मुझे पता चल गया अब problem यह कि यह quantities किस तरिके से find की जाए एक काम करते ना इस calculation के हिसाब से मैं AB cap को पहले लिख लेता हूँ right AB cap can be written as AB bar होगा और यहाँ पे mod of कितना होगा दोस्त AB bar होगा इसका मतलब है कि आपको कोई भी unit vector अगर find करना है जो की safe or safe direction के लिए use किया जाता है और तो और नाम भी कितना सही है देखो unit का मतलब है 1 ऐसा vector जिसकी खुद की magnitude कितनी है 1 तो वो भाई safe or safe direction देखाने का काम करेगा unit vector को हम लोग लिख सकते हैं आपका vector upon magnitude of जो भी आपका vector है हो so unit vector के बारे में हमें पता होना चाहिए और symbolic representation जैसे कि मैंने बोला आप उसको cap symbol से denote कर सकते हो अब यह हुआ vector के बारे में basics अब two dimensions और three dimensions के बारे में लोग बात करते हैं जब आप 2D की बात करते हो दोस्तों तो आपको पता है कि this is considered as x-axis and this one is nothing but y-axis so two dimensions में चीजें काफी आसाने आपको आपके लिए calculations के लिए लेकिन when it comes to three dimensions यह है आपका तीसरा dimension अब क्या आपको पता है x y z यहाँ पे किस तरीके से denote किये गए है दूसरी चीज इसी के साथ साथ यह जो है यह कहाँ पे जा रहा है मैं आपको दो structures दिखाता हूँ देखो आपके दिमाग में आ रहा है कि ने if you look at this यह देख रहे हो आप लो if you look at this can I say that यहाँ पे यह जो टीनों मार्कर्स है they are mutually perpendicular to each other correct है अब issue ऐसा है आप इसको front view से जब आप देखोगे तो यह वाला blue color का जो marker है वो आपको as in क्या दिखाए देगा point दिखाए देगा तो just to make sure कि यहाँ पे भी एक आपका कोई dimension है इसको हम लोगों ने इस study board पे थोड़ा सा cross करके दिखाया होगा right meanwhile just try and understand कि all these three markers are mutually perpendicular to each other so तीनों dimensions में देखो भी notations में बताता हो जो आपके right side में जा रहा है red color वाला आपको दिखाए दे रहा है जो ऊपर जा रहा है वो आपको black color वाला दिखाए दे रहा है जो आपके पास आ रहा है वो आपको blue color का marker दिखाए दे रहा है so always understand the marker the dimensions जो आपके पास आ रही है that is x-axis जो right में जा रहा है red color वाला that is y axis and जो उपर जा रहा है वो आपका होता है z axis so this is x this is y and this is what z axis just let me write this यह हुआ आपका x axis this is your y axis and this is your z axis अब issue यह है कि x y z in basic axis की direction denote करने के लिए भी आपको जैसे मैंने बोला था unit vector की ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ पे भी हम लोग base vectors, oblique unit vectors use कर रहे हैं कभी भी आपको अगर x direction के लिए कोई direction चाहिए x axis की तो that is represented by i cap, नाम तो सुना ही होगा y के लिए j cap होता है और z के लिए होता है k cap so if you have a point for example let's say 1, 2, 3 as our point right अब 3 dimensions है तो इस point को अगर मैं origin के साथ join कर रहा हूँ तो I'll get this op let's say with direction so I've got what op bar तो क्या आपको पता है इस op bar को हम लोग किस तरीकी से लिख सकते this op bar is written as x की x axis में हम लोग कितना जरे 1 so you should write this as 1 साथ में आएगा i cap because वो x की direction को denote करता है plus 2 j cap आएगा plus 3 k cap आएगा ये हुआ आपका वेक्टर का representation in 3 dimensions अब आपका एक और सवाल रहेगा सर आपने unit vector के बारे में हमें बता दिया original vector किस तरीके से होता है ये भी बता दिया बट हम लोगोंने magnitude के बारे में तो बात ही नहीं करी तो भाई अगर आपको magnitude निकालनी है तो what you have to do is you have to take root and जितनी सारी सारे coefficients आपके आ रहे है उनका आपको square करके उनको add करना है तो देखो तो आपका mod op bar का जो answer आएगा in this case वो कितना होगा दोस्तो it would be 9 13 and 1 so root 14 अबना मैं बढ़िया से दो boxes कर रहा हूँ इन दो boxes को मद्दे नज़र आपने मुझे op cap की value को find out करके देना है बता सकते हो op cap किस तरीके से find out किया जाता है जैसे कि मैंने बोला है unit vector का extended definition है vector upon magnitude of vector तो बताइए ना vector कौन सा यहाँ पे 1i cap plus 2j cap plus 3k cap सही की नहीं upon magnitude of vector आपने अभी अभी निका ली that is root 14 तो देखो किसी भी vector की magnitude इस तरीके से find की जाती है and direction कुछ इस तरीके से find out की जाती है अब देखो बहुत लोगों को confusion है यह ijk हमेशा use किया जाता है तो क्या है तो let me tell you something these are nothing but base oblique unit vector जो k x y z axis की directions को denote करने के लिए use किया जाता है अब देखो किसी भी vector को किसी भी दो vectors को अगर आपको add करना है तो we all know that addition of vectors के हम लोगों के पास दो basic rule है triangle law and parallelogram law इन दोनों laws से आप लोग addition of vectors तो कर सकते हो हम लोग basically focus करेंगे product of vectors के उपर so अगर आपको किनी vectors के product लेने हैं multiply करने हैं कोई दो vectors तो क्या पता है आपको कि हमें क्या क्या करना पड़ता है correct आपको किसी भी vector का product अगर लेना है दोस्तों तो आपको दो तरीके के product हमेशा दिखाई देते हैं एक होता है dot product और दूसरा होता है cross product कुछ idea है आपको कुछ help कर सकते हो मुझे dot product और cross product के बारे में देखो dot product को representation wise में बताता हो cross product को भी representation wise में आपको बताता हो, देखो मैं यहाँ पे कुछ vectors दिखाने की कोशिश करता हो let's have a bar नाम का vector let's have b bar नाम का vector यह direction मैंने दिखा दी and there is an angle in between them मुझे उनका dot product लेना है तो किस तरीके से dot product हम लोग ले सकते हैं, तो कुछ standard formulas आपको पता होने चाहिए, along with that directly भी अगर आपके answers आजाएगी दो vectors आपको दिए और आपको dot product लेना है, तो यह दोनों combinations आपको सही तरीके से आना जरूरी है, तो चलिए ना, देखते हैं सबसे पहले तो, let's talk about dot product so dot product अगर आपको चाहिए दोस्तों तो a bar and b bar का standard formula होगा a, b, जो की इनकी magnitude है mod a, mod b में भी उसको लिख सकते हो और उसके साथ यहाँ पे theta का cosine वाला angle आएगा अब यह cosine वाला angle जो है, वो उसमें work done वगर होता है combinations आते हैं, इस वज़े से यहाँ पे cos वाला angle आया हुआ है, तो आप भी यहाँ पे देख सकते हो, कि theta is the angle between a and b, so a, b cos theta is your standard formula, now if you ask me, कि मुझे सिफ-फिर सिफ angle find out करना है, तो आप क्या कर सकते हो, again keep your cos theta uncle को as it is, और इस बंदे को, a, b को आप नीचे ले के आ सकते हो, यहाँ पे and you'll be getting your cos theta then आप simply theta की value भी निकाल सकते हो, similarly अभी मैं किस चीज में interested हूं मैं बदातो, if I have got a bar as to be, कोई भी value ले लो, आप चाहिए तो 2i cap plus 3j cap minus 1k cap ले लो, I have b bar नाम का vector, that is again i cap plus 2j cap plus 3k cap ले लेते हैं अब मुझे बताइए, यह दो vectors जिनके आपके पास already notations है, और मुझे अगर बोला गया है कि, इन दो vectors का dot product लेना है तो हम लोग किस तरीके से ले सकते देखो, I'll write a bar that is 2i cap plus 3j cap minus k cap का dot product with what i cap plus 2j cap plus 3k cap के साथ, अब मुझे बताइए एक vector का दूसरे product के साथ dot product लेना है, तो हम लोग किस तरीके से ले देखो, बहुत बढ़िया से trick है, आपको सिर्फ जोड़ी लगानी है, I की जोड़ी I के साथ लगाओ j की जोड़ी j के साथ, और k की जोड़ी k के साथ, कुछ सोचो मत अब जोड़ी लगाना मतलब क्या है coefficients आपको फटा फट मल्टिप्लाइ करने मतलब I का coefficient है 2, is I का coefficient है 1, so this 2 should get multiplied by 1, so 2 into 1 कितना मिलेगा 2, similarly 3 और ये 2, ये दोनो j के coefficients है, multiply करो आपको 3, 2 जा कितना मिलेगा 6, and then minus 1 into 3, that is minus 3, so overall जब आप इस चीज को simplify करोगे, तो 8 minus 3, you will get your answer as to be 5 and दोस्तों, ये हुआ आपका a bar dot b bar का final answer, don't you think so इस answer में सिर्फ आपको magnitude दिखाई दे रही है, इसका मतलब है, dot product में जो answer आता है उसको आप लोग as in scalar product भी treat कर सकते हो, आया समझ में अब ये हुआ dot product similarly, there is something called as cross product, correct अब आप ही मुझे बताइए, I'll show cross product यहाँ पे cross product में आपको करना के है, पहले तो मैं आपको formula बताता हूँ, a bar का cross product b bar के साथ होगा, तो a और भी तो होगे, अब यहाँ पे अगर technically cost आया है, तो आपको तो पताईए, यहाँ पे आना चाहिए था sin theta and सबसे interesting part जो बहुत लोग भूल जाते है, that is n cap, now will you please help me a b sin theta और यहाँ पे चिपक के कौन आया हुआ है, n cap cap मतलब अभी भी discuss किया था, direction है इसका मतलब है, इसका जो भी answer आएगा दोस्तो उसमें magnitude के साथ साथ, direction भी होने वाली है, मतलब this is officially nothing, but कौन सा product हुआ, vector product, so scalar product मतलब dot product vector product मतलब cross product अब बताईए न, अगर आपके पास यही दो a bar और b bar है, तो will you please help me, a bar cross b bar का answer किस तरीके से यह तो आपने presentation देखा ही होगा, just have a look at it, यहाँ पे a bar और b bar यह दोनों के दोनों vectors का हम लोगों के पास notation है, लेकिन यह सब कुछ जो चल रहा है, यह considering these three as base vectors चल रहा है न, तो सबसे पहले row में you will write i cap, j cap, k cap, उसके immediate बात, आप लिखोगे a bar की value के coefficients, मतलब 2 3 and then minus 1, similarly b bar की coefficient लिखोगे, 1, 2 and यहाँ पे 3, फिर उसके बाद आपको इस 3 by 3 वाले determinant को solve करना होगा जब आप इसको solve करोगे, यह solving का procedure तो आपको पता ही है, अगर आपने determinant को solve नहीं किया है कभी, तो मेरा matrices पे एक वीडियो है, उसकी link में आपको description में दे देता हो, तो फटा-फट यह solve करो, जब आप solve करोगे you'll understand, a bar across b bar में आपको i भाई साब, j भाई साब और k भाई साब के entry दिखाई देगी, इसका मतलब यह है, कि जो answer आएगा दोस्तो, that is clear cut a vector quantity, तो right, so product of vectors में ज़रूरी है कि आपको dot product as well as किसके बारे में पता हो cross product, now my simple question to you will be, sir हमें सिर्फ product लेने के लिए बोला है, तो हमें कैसे पता चलेगा, dot product लेना है, या फिर cross product, देखो, मैं आपको एक अंदाजा बता देता हू, approximation बताता हू, जहाँ पे भी, जहाँ पे भी, linear displacement होगी, वहाँ पे आप लोग dot product को use करोगे, और जहाँ पे भी, angular displacement होगी, rotations होगे, circular motion रहेगी, in that case आपको cross product या फिर vector product को use करना होगा, तो basic idea तो हमें आ गई, किस तरीके से vectors का product लिया जाता है, and vector का addition के बारे में, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, अब अगर इतना basic हम लोगों के पास है, तो क्यों ना, अब हम लोग शुरू करें, vector के साथ जो यहाँ पे चिपक क्या ही हुई है term, that is nothing but differentiation, तो चलिए देखते हैं, अब vector differentiation, right, इसके लिए हमें एक vector operator को introduce करना है, and let me introduce the operator, which is nothing but known to be as del, और यह जो del है, इस del का एक specific formula है, deba by deba x i cap, deba by deba y j cap, plus deba by deba z k cap, hold on, मुझे पता है, मैंने जो भी बोला, आपको शायद हसी आ रही होगी, deba, yes, आप यह जो यहाँ पे देख रहे हो न, यह symbol, यह न, derivative ही है, but हम लोग हमेशा जो derivative करते हैं, वो d by dx वाला derivative होता है, यहाँ पे जो derivative यूज किया गया है, that is, partial derivative, मतलब, इसको, यह सिर्फ फिद रिस्पेक्टो x derivative करेगा, इसको y और z, बाकि सारी चीज़े यह constant treat करेगा, similarly, x और z के लिए यह constant treat होगा, और x और y के लिए यह constant treat होगा, तो इसको आप dou by dou x, dou by dou y भी भी बोल सकते हो, या फिर daba, I choose to call this as to be daba, आप चाहे जिस नाम से इसको बुलाओ, कुछ लोग इसको डेल भी बोलते हैं, तो फिलाल तो मेरे पास daba by daba x i cap, daba by daba y j cap, daba by daba z k cap, एक अच्छा point जो आप नोट कर सकते हो, there is i cap, j cap, k cap मतलब simply ये vector operator हो सकता है, देखो, अब हम लोग 2-3 चीज़ों के उपर काम करेंगे, सबसे पहली चीज, for any scalar quantity, जिसको हम लोग consider करेंगे 5, for any scalar, कोई भी scalar अगर हम लोगों को दिया हुआ है, and if we are asked to find, देखो, क्या की है, मैंने del और 5 को में directly multiply कर रहा हूँ, तो del 5 अगर मुझे निकालना है, तो मेरा answer क्या आएगा, देखो तो सही, ये del का answer है, डेबा बाई डेबा एक साई कैप, प्लस डेबा बाई डेबा वाई जे कैप, को हम लोग 5 से multiply कर रहे हैं, तो मेरा answer, फाइनली यहां पर आएगा, डेबा 5 बाई डेबा एक साई कैप, डेबा 5 बाई डेबा वाई जे कैप, and then, डेबा 5 बाई डेबा जेड और यहां पर आजाएगा, के कैप, ये रहा मेरा del 5 का answer, मैं थोड़ी देर में इनके क्या नाम है, किस तरी के से work out होता ही है, सब कुछ आपको detail में बता दूँगा, so for any scalar 5 का हम लोगों का calculation तो भाई, सही बैट गया है, अब देखते हैं, for any vector, say, f-bar लेते हैं हम लोग, force vector f1 i-cap, plus f2 j-cap, plus f3 k-cap वाले vector को लीते हैं, और देखते हैं, कि हमारी कौनसी कौनसी quantity, अब हम लोग find out कर सकते हैं, मुझे दो calculations करनें दोस्तो, जो कि आप मुझे support करोगे, while calculating, एक पहला मेरा calculation रहेगा, exclusively रहेगा, डेल का, और f-bar का, मैं लेने वाला हो, dot product, so del, dot क्या लिखा मैंने एक बार, तो बताओ आपको, dot product किस तरी किसे निकालना आपको आता है, मैं यहाँ पर del की quantity लिखता हूँ, daba by daba x i-cap, plus daba by daba y j-cap, plus daba by daba z k-cap, का dot product होगा, f1 i-cap plus f2 j-cap, plus f3 k-cap के साथ, तो बताओगे dot product का answer क्या आता है, आपको तो पता है, सिर्फ coefficients आपको तरीके से multiply करने है, तो अब मुझे बताइए, आपका answer आएगा, daba f1 by daba x, daba f2 by daba y, plus daba f3 by daba z, यह हुआ आपका, del dot, f-bar का answer, मैं आता हो, इन सारे लोगों के detailing पे मैं आने वाला हूँ, अब similarly, for any vector f-bar, मुझे एक और calculation करना है, तो मैं देखो, थोड़ा सा positioning ले लेता हूँ, for any vector f-bar, मैं जा रहा हूँ, find out करने के लिए, देख सकते हो, आप लोग, del cross f-bar को, तो आपको तो पता ही है, मैं यहाँ पे i-cap, j-cap, k-cap लिखने वाला हूँ, del की notations आपको पता है, dab-a-by-dab-a-x आएगा, dab-a-by-dab-a-y आएगा, dab-a-by-dab-a-z आएगा, और f-bar के notations आएगे, 1, f-2, and f-3, इसको solve करके, जो भी आएगा, वो मेरा final answer आएगा, तो देखो, हम लोगोंने, del operator को लिया हुआ है, और 3 combinations किये, पहला, scalar के लिए किया, del 5, दूसरा, हम लोगोंने लिए, dot product f-bar के लिए, so del dot f-bar, और तीसरा, मैंने लिए cross product, that is del cross f-bar, तो अब, देखिए, दोस्तों, इन सारे लोगों को, specific नाम है, यह जो आपने, अभी अभी, del 5 किया था, that is known to be as, special नाम है, उसके लिए, this is nothing but gradient, तो आपने, अभी अभी, यहाँ पे, जब आप del 5 करते हो, तो आपने, gradient find किया हुआ है, यह जो del के बाद, dot आपको दिखाई दे रहा है, इसका मतलब, आपने, यहाँ पे quantity find out करी, एक element find out किया, जिसको हम लोग बोलेंगे, divergence of a vector, आपने find out किया, एड जो तीसरा version है, उसको बोलते है, curl of a vector, अब देखते, यह तीनों combinations का मतलब कै, यह हमें बताता है gradient, so gradient के लिए आपको del 5, करना होगा, scalar पर operate होगा, उसके बाद देखते, divergence, divergence का मतलब है, net outflow, या फिर inflow, जो भी है, तो देखो, net outflow, जब आप करते हो, तो divergence, so positive divergence भी हो सकता है, या फिर negative, so जब भी कभी divergence निकालना है, तो आप लोग लोगे, किसी भी vector का dot product, किस के साथ, del के साथ, so dot product means, divergence, and सबसे important चीज़, divergence का जो answer है, that is always a scalar quantity, as we all know, dot product जो होता है, वो हमेशा scalar होता है, and then, यह तो नाम सी पता चलता है, हम लोग बोलते हैं, curly hair, right, तो curly मतलब, जहां पर भी rotational motion आएगी, तो उस circular motion के लिए, हम लोग जो velocity calculations रहते हैं, यह सारे calculations, हम लोग curl को find out करके निकाल सकते हैं, so there are three quantities, gradient, divergence, and क्या लिखाय मैं यहां पर curl, अब लोगों का यह सवाल है, कि sir, यह डेल और F-bar के बीच में कौन है, dot है, dot, stands for D, dot, derivative, dot, divergence, so यहां पर, dot का D, divergence का D, so जब भी कभी dot product होगा, किसी vector के साथ, तो you'll understand, कि यहां पर जो आएगा, वो आपका divergence आएगा, यह देखो, यह क्या है भाई, यह cross product है, correct, तो cross मतलब C, and curl मतलब भी C, तो cross product के लिए हमेशा curl, और यह देखो, del और phi के बीच में कोई भी नहीं है, ऐसे ही time pass, मतलब gap है gap, तो gap का G, and gradient का G, यह बस याद रखने के लिए, तो आपको, gap, gradient, dot, divergence, and cross, curl, यह तीनों के तीनों notations, समझ में आए है, तो इन तीन basic notations को use करके, हम लोग vector differentiation की concept, जो है वो और आगे लेके जा सकते हैं, मेरा next session जो होगा, वो exclusively होगा, directional derivative के बारे में, और उसके बाद, I'll start off with vector integration का concept, I hope, यह सारी चीज़े, यह सारी basic ideas, आपके अब तक clear हो चुके, स्कूल का mathematics हो, या फिर science, commerce, arts का mathematics, aptitude के लिए लगने वाला modern mathematics हो, या फिर किसी भी competitive exam का mathematics, engineering वाला maths हो, या फिर कोई भी higher mathematics हो, अब ना रहेगा बास, ना बजेगी बास होरी, क्यूकि हसते, खेलते, गुन गुनाते हुए, रानक सर के साथ होगी, math की तगार, for more information, you can call me on this number, you can also subscribe my YouTube channel, RC Engineer, as well as you can follow me on Facebook and Instagram, press the bell icon on the YouTube app, and never miss another update,